हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपका अपने यूट्यूब चैनल NS1 classes पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम Previous Year Questions को करने वाले हैं, ठीक है। इसका जो वीडियो है आपको एक सेट थ्री में भी मिल जाएगी। सेट थ्री में ही मैंने आपको झारखंड सचिवालय सहायक प्रारंभिक परीक्षा 2016 वाली एक वीडियो बनाया था, जिसमें तीस क्वेश्चंस आपको मैंने करवाया था उसमें, ठीक है। और इसमें ज़्यादा जो सामान्य जीएस के जो क्वेश्चन है उसमें सामान्य सॉरी सामान्य अध्ययन के जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा थे, इसलिए मैंने इसको दो पार्ट में बांट दिया है, ठीक है। <clears throat> तो चलिए अब देखते हैं कि हमारा जो इकतीसवां नंबर क्वेश्चन है वो कौन सा है। तो देखिए, यहाँ जो आपको दिख रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन अपने शुरुआती चरण में कुरुख धर्म के नाम से जाना गया था। तो ऑप्शन है क्या, खरवार आंदोलन, उलगुलान आंदोलन, तमाड़ विद्रोह और ताना भगत आंदोलन। तो इसका आंसर क्या होगा, ताना भगत आंदोलन, ठीक है। ये प्रारंभ कब हुआ, 1914 में। प्रारंभ कब हुआ, 1914 में। और ये किसके द्वारा आरंभ किया गया था, तो जतरा भगत के द्वारा। ये किसके द्वारा आरंभ किया गया था, जतरा भगत के द्वारा। इसे ही प्रारंभ में किस आंदोलन के नाम से जाना गया, तो कुरुख धर्म आंदोलन के नाम से जाना गया था, ठीक है। दूसरा है क्या, यानी कि बत्तीसवां, झारखंड का धोकरा। झारखंड का धोकरा जो है निम्न में से निम्नलिखित में से किस शिल्पकला से संबंधित है, तो इसका आंसर होगा धातु। ये जो धोकरा या धोकरा जो देख रहे हैं आप, इसे डोकरा कला भी कहा जाता है। ये दस्तकारी की सबसे प्राचीन कला है, जिसके जिसे जिसकी हेल्प से या बोल सकते हैं कि जिसका यूज़ करके मूर्तियों का निर्माण किया जाता है। किसका निर्माण किया जाता है, मूर्तियों का निर्माण किया जाता है। और यह भारत के साथ साथ अन्य विदेशों में भी क्या है, तो प्रचलित है, ठीक है। इसमें किसका प्रयोग किया जाता है, कौन सी तकनीक का, तो मोम कास्टिंग तकनीक का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है, मोम कास्टिंग तकनीक का प्रयोग करके मूर्तियों का निर्माण किया जाता है। और इसमें क्या होता है कि मधुमक्खियों के छत की जो छत से जो मोम प्राप्त होती है उसका प्रयोग किया जाता है। इसमें कौन कौन से धातुओं का यूज किया जाता है, तो तांबा, जस्ता, टीन और कुछ कुछ जो होते हैं मिश्र धातुओं उनका प्रयोग किया जाता है। यह जो इस कला से जो संबंधित जनजाति है या जाति है कौन सी है, तो मलार जाति। कौन सी जाति है, मलार जाति। यानी इनके द्वारा जो है इस धोकरा कला का क्या बोल सकते हैं कि प्रयोग किया जाता है। और इस कला के द्वारा जो सबसे प्राचीन मूर्ति बनाई गई थी वो कौन सी थी, तो मोहनजोदड़ो में। मोहनजोदड़ो में एक नर्तकी की मूर्ति मिली है आपकी खुदाई के दौरान, नर्तकी की मूर्ति। इसी मूर्ति को धोकरा कला के द्वारा बनाया गया था और इस कला को घड़वा कला भी कहा जाता है।
इस कला को क्या कहते हैं? घड़वा कला भी। इस कला को क्या कहा जाता है? घड़वा कला भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्या कि झारखंड पंचायत राज अधिनियम 2001 को पंचायत राज में महिलाओं के लिए आरक्षण की कितनी प्रतिशत प्रदान करने के लिए संशोधन किया गया था? तो इसका आंसर होगा कितना? 50 प्रतिशत। झारखंडी पंचायत राज अधिनियम 2001 के द्वारा 50 प्रतिशत जो आरक्षण है वो महिलाओं को दिया गया था। इसी अधिनियम के द्वारा राज्य में त्रिस्तरीय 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 पंचायती राज व्यवस्था, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की गई थी, ठीक है। त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की गई थी। जैसे आप देख सकते हैं कि ग्राम स्तर पर कौन होता है या पंचायत स्तर पर कौन होता है, तो ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत, ठीक है। उसके बाद प्रखंड स्तर पर कौन होता है? प्रखंड स्तर पर प्रधान पंचायत समिति, पंचायत समिति। और जिला स्तर पर कौन होता है? जिला स्तर पर कौन होता है? तो जिला परिषद। जिला स्तर पर कौन होता है? जिला परिषद। इसी अधिनियम के द्वारा जो है वो अधिसूचित क्षेत्रों में अनुसूचित जनजातियों के लिए कितनी प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई? तो 80 प्रतिशत। जबकि गैर अधिसूचित क्षेत्र में आरक्षण की व्यवस्था कितनी की गई थी? तो 50 प्रतिशत। तो सबसे ज़रूरी है आपके लिए याद रखना कि महिलाओं के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था किया गया था, तो 50 प्रतिशत, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला है क्या, <clears throat> नीचे दी गई प्रकार की अभिक्रिया को क्या कहा जाता है? <clears throat> तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले इस इक्वेशन को हम लिख लेते हैं C H four C L two सूर्य के प्रकाश यानी कि यहाँ पे लिख सकते हैं उष्मा, और ये क्या बनता है C H three C L plus plus H C L, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपका <clears throat> तत्व जो है वो क्या हो रहा है कि एक स्थान से दूसरे जगह क्या हो रहा है, विस्थापन हो रहा है इसका, हो रहा है कि नहीं। यानी कि कह सकते हैं क्या कि यह जो अभिक्रिया है वो क्या है, एक प्रकार की प्रतिस्थापन अभिक्रिया है। अब प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या होती है, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अधिक अभिक्रियाशील जो तत्व होते हैं वो कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक से विस्थापित कर देते हैं। यानी कि वो है तो, लेकिन उसका स्थान क्या हो गया है, चेंज हो गया है, उसका स्थान चेंज हो गया है, ठीक है।
<clears throat> चलिए आगे चलते हैं। अगला क्या है, blue baby syndrome. Blue baby syndrome का कारण क्या है? तो इसका कारण क्या होता है कि पेयजल में नाइट्रेट का उच्च स्तर, पेयजल में नाइट्रेट का उच्च स्तर। इसमें होता है क्या है कि जो आपकी जो नॉर्मल वाटर रहती है पानी पीने की, उसमें नाइट्रेट की मात्रा अधिक हो जाती है, नाइट्रेट की मात्रा अधिक हो जाती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो बच्चों का जो स्किन होता है उसका त्वचा का रंग कैसा पड़ जाता है, नीला। क्या पड़ जाता है, नीला पड़ जाता है। और इसे ही क्या कहा जाता है, तो साइनोसिस कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है, साइनोसिस, ठीक है। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम का कारण क्या है, पेयजल में नाइट्रेट का उच्च स्तर। अब यहाँ पे क्या क्वेश्चन कि भारी पानी में साधारण साबुन काम नहीं कर सकता क्योंकि, तो भारी पानी का मतलब होता है क्या, खारा पानी। भारी पानी का मतलब ही है क्या, खारा पानी। और इसमें जो है आपकी कुछ कुछ जो आयन होते हैं जैसे कैल्शियम और मैग्नीशियम के जो आयन होते हैं वो क्या करते हैं कि साबुन जो होता है, नॉर्मल साबुन जो होता है उसके साथ वो झाग नहीं बना पाते, ठीक है, वो कठोर होता है इसके वजह से, इसीलिए जो है भारी पानी में साधारण साबुन काम नहीं करता। इसका आंसर क्या होगा, कैल्शियम आयन और मैग्नीशियम आयनों के साथ अवक्षेप की रचना होती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला है द्रव्यमान m1 के एक पिंड A और द्रव्यमान m2 के एक पिंड B, जिनके वेग जो है क्रमशः क्या है v1 और v2 है कि बराबर गतिज ऊर्जा है, उनके मोमेंटम यानी कि संवेग P1 और P2 के बीच क्या संबंध होगा, ठीक है। तो इसे हम सॉल्व कर लेते हैं पहले। तो देखिए हमें देखिए सबसे पहले क्या बोला गया है कि m1 के एक पिंड A और m2 के एक पिंड B जिसका वेग जो है क्या है v1 और v2 है, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा बोला है बराबर, तो गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम we square. गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम we square, यानी कि काइनेटिक एनर्जी। अब दोनों बराबर है तो दोनों बराबर है तो दोनों को बराबर ले लेते हैं, ठीक है। तो जहाँ m है वहाँ क्या हो जाएगा m1, और यहाँ पे क्या हो जाएगा v1 का स्क्वायर होगा, और इधर क्या हो जाएगा हाफ m2 v2 का स्क्वायर। यहाँ पे हाफ हाफ कट गया, ठीक है, बच रहा है क्या, तो m1 v1 का स्क्वायर और इधर क्या बचेगा m2 v2 का स्क्वायर। अब हम क्या करते हैं कि v1 और v2 का वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। v1 square by v2 square, यहाँ पे क्या हो जाएगा m2 by m1। अब यहाँ पे जो आपकी v1 square है और v2 square है, अगर इस स्क्वायर को अगर हम रिमूव करते हैं तो अगर ये इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा, ये रूट लगेगा, ठीक है। और रूट का मतलब क्या होता है, पावर वन बाई टू। रूट का मतलब क्या होता है, पावर वन बाई टू, ठीक है, एम टू और एम वन, ठीक है। अब ये तो निकल गया मेरा। अब बोला गया है क्या कि उनके मोमेंटम P1 और P2 के बीच क्या संबंध होगा। तो मोमेंटम यानी कि संवेग, मोमेंटम यानी कि संवेग, तो संवेग का फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to होता है M V, P is equal to क्या होता है, एम वी, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं क्या, अगर हमको रिलेशन निकालने बोला है तो P1 by P2 is equal to क्या हो जाएगा, M one V one by M two V two, ये होगा ना, क्योंकि P1 है तो M one V one, P two है तो एम टू वी टू, ठीक है। अब यहाँ पे ये दोनों को अलग कर दीजिए, M one by M two into V one by V two. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि V one by V two का वैल्यू क्या दिया गया है, ये हमने निकाला अभी, ठीक है। इसे यहाँ पे पुट कर दीजिए, M one M two into V one by V two का क्या है, तो एम टू का पावर कितना हो जाएगा वन बाई टू और एम वन का पावर वन बाई टू। अब यहाँ पे देखिए जो आपका डिवाइड में रहता है कभी भी तो पावर क्या होता है आपका, सब्ट्रैक्ट होता है यानी घटता है। यहाँ एम वन का पावर कितना है, कुछ नहीं, यानी कि वन है, और यहाँ पे कितना है वन बाई टू। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी आपकी एम वन की पावर वन बाई टू और नीचे क्या आएगी आपकी एम टू की पावर वन बाई टू, ठीक है। तो P one by P two का वैल्यू क्या निकल गया, एम वन का पावर वन बाई टू और एम टू का पावर वन बाई टू, ठीक है। तो ये कहाँ पे आपकी दिखा रही है, ये देखिए आपकी जो डी वाली ऑप्शन है M one by P one by P two is equal to M one by M two का पावर वन बाई टू, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी। आप इसे चाहें तो आप इसे इस तरह से लिख सकते हैं, M one by M two का होल पावर कितना हो जाएगा वन बाय टू, ठीक है। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, एक मिनट इसको सही जगह में ला लेते हैं पहले, ठीक है। देखिए कैक्टस की कुछ किस्मों में तने का कौन सा भाग पानी की उपलब्धता के आधार पर तने के बढ़ने और सिकुड़ने में मदद करता है। तो ये तो आप लोगों को पता होगा कि जो कैक्टस है वो कहाँ पे कौन से क्षेत्र में पाया जाता है, ये मरुस्थलों में पाया जाता है। मरुस्थल में जहाँ पे रेगिस्तान होता है, जहाँ पे केवल आपका बालू ही बालू होता है, हरियाली तो होती नहीं है। तो ये जो क्या करते हैं, ये अपने अंदर में जो ये वाला भाग देख रहे हैं इसके अंदर क्या होता है, गूदा होता है, और इसी गूदा में क्या होता है तो पानी होता है। क्या होता है, पानी स्टोर रहता है। ये जो आपको यहाँ पे छोटे छोटे जो आपको कांटे नजर आ रहे हैं वो इस पानी को वाष्पोत्सर्जित होने से क्या करते हैं, रोकते हैं, ठीक है। यानी कि पानी को बनाए रखते हैं उस पौधे के अंदर।
तो इसका जो आंसर, इसका आंसर क्या होगा? रिब्स। इसका आंसर होगा रिब्स। तो रिब्स किसको बोलते हैं? ये जो आपको यहाँ उभरा वाला जो भाग नजर आ रहा है, ठीक है, इस उभरे वाले भाग को रिब्स कहा जाता है, जहाँ पे आपके कांटे नजर आती है, ठीक है, तो उसे रिब्स कहा जाता है। यही क्या करता है, तो पानी अगर ज़्यादा रहता है तो वो क्या करता है, तने को बढ़ाता और कम रहता है तो तने को सिकुड़ने में मदद करता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? रिब्स। चलिए आगे चलते हैं। सोडियम क्लोराइड विलयन की पीएच की स्वभाव क्या होगी? ठीक है, सोडियम क्लोराइड यानी कि साधारण नमक, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा न्यूट्रल। अब कैसे न्यूट्रल होगा? तो जो NaCl होता है, NaCl यानी कि साधारण नमक, सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, इसका जो विलयन जो होता है, इसका विलयन आखिर किससे किससे मिलके बनता है? तो इसका विलयन किससे मिलके बनता है? NaOH, NaOH, ठीक है, और HCl। NaOH जो है ये आपका प्रबल क्षार है, क्या है? प्रबल क्षार। और HCl जो है ये क्या है? तो प्रबल अम्ल है, प्रबल अम्ल है, ठीक है। तो दोनों क्या है कि प्रबल है दोनों, तो दोनों के मिलने के बाद जो है ये क्या हो जाता है? ये न्यूट्रल हो जाता है। ये जो विलयन है ये कैसा हो जाता है? न्यूट्रल, यानी कि उदासीन हो जाता है। कैसा हो जाता है? ये उदासीन हो जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? न्यूट्रल होगा, ठीक है। अगला है, अधिकतर लाउड स्पीकर के कुछ कैबिनेट के अंदर ड्राइव्स लग क्यों लगे होते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? हानिकारक हस्तक्षेप को रोकने के लिए, हानिकारक हस्तक्षेप को रोकने के लिए। उन विशिष्ट लक्षणों की पहचान कीजिए जो मनुष्य के चार कक्षीय दिल में जुड़ी होती है। मनुष्य की जो हृदय होती है वो चार भागों में क्या होती है? बंटी होती है। और इसका आंसर क्या होगा? तो यह ऑक्सीजन समृद्ध रक्त से ऑक्सीजनहीन रक्त को क्या करता है? अलग करता है, ठीक है। अगला है, चॉकलेट्स बनाने में प्रयुक्त ठोस कोको, कोको जिसे आपकी जो है कोको पाउडर बनाई जाती है, चॉकलेट ये सब, ठीक है, कौन सा रसायन दिखाई नहीं पड़ता? तो इसका आंसर क्या होगा? ट्राइक्लोरोइथेन। तो यह जो कोको जो है यह कौन से वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? तो कोकोआ वृक्ष से। यह एक बीज होता है जिसके बाद इसे सुखा के इसे पाउडर ये सब बनाया जाता है, मोल्डिंग में फिर डाला जाता है, ठीक है। तो इस जो कोको जो है ये किससे प्राप्त किया जाता है? कोकोआ वृक्ष से। और इस कोको में या चॉकलेट जो आपकी पाउडर होती है उसमें कौन कौन से रसायन मौजूद होते हैं? तो थियोब्रोमीन, कैफीन और फैंथेलेमीन, फैंथे एक मिनट।
पैंथेलेमिन, ठीक है। यह जो थियोब्रोमिन और जो कैफीन है यह एक तरह के उत्तेजक पदार्थ हैं। यह क्या है? एक तरह के उत्तेजक पदार्थ है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला है क्रासुलेशन अम्ल उपापचय की कौन सी प्रक्रिया से संबंधित है? तो इसका आंसर क्या होगा? कार्बन स्थिरीकरण की प्रक्रिया, ठीक है। अगला क्या है? पावर के लिए इनमें से कौन सा संबंध सही नहीं है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? P is equal to V by R square. आगे, यदि पृथ्वी के द्रव्यमान में 20 प्रतिशत की बढ़ोतरी हो जाती है तो किसी वस्तु का भार परिवर्तन प्रतिशत कितना होगा? तो देखिए यहाँ पे द्रव्यमान में कितना बोला है, 20 प्रतिशत की बढ़ोतरी हो रही है, तो किसी वस्तु का भार जो है परिवर्तन कितना प्रतिशत होगा? तो पहले हम जानते हैं क्या कि भार बराबर क्या होता है। भार बराबर होता है द्रव्यमान गुने जी, यानी कि F is equal to M G, यही ना होता है द्रव्यमान गुने जी। तो अब यहाँ पे देखिए कि अगर मान लेते हैं कि पहले जो द्रव्यमान होगा कितना होगा, सौ होगा, तो यहाँ द्रव्यमान कितना हो गया, सौ गुने जी, यानी कि कितना हो गया, हंड्रेड जी। अब इसमें क्या हो रहा है कि बीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, तो वृद्धि होने के बाद जो है इसका द्रव्यमान कितना हो जाएगा, एक सौ बीस जी, ठीक है। तो बढ़ा कितना, ये बढ़ा कितना है, बीस बढ़ा है, कितना में बढ़ा है, सौ में, ठीक है। तो इसकी अगर प्रतिशतता निकालते हैं तो कितना हो जाएगा, ये बीस प्रतिशत, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, बीस प्रतिशत की क्या हुई है, बढ़ोतरी हुई है, ठीक है। मानव शरीर में खाद्य वसा का पाचन अधिकतर कहाँ होता है? तो इसका आंसर होगा आंत में, ठीक है। छोटी आंत में जो है वसा का पाचन पूरी तरीके से हो जाता है। छोटी आंत में वसा का पाचन जो है वो पूरी तरीके से हो जाता है। यह क्या करता है कि जो पित्ताशय में जो थैली होती है, पीत की जो थैली होती है, वह वहाँ से पीत प्राप्त करता है और यह पीत जो है वह जल में मिलाकर इसे कि क्या बना देता है, इमल्सन बना देता है। जल में मिलाकर क्या बना देता है, इमल्सन बना देता है। जल में मिलाकर इमल्सन बनाने में सहायता करता है, बनाने में सहायता करता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। विश्व की सबसे शक्तिशाली टेलीस्कोप ए एल एम में कहाँ स्थापित की गई है? तो यह कहाँ स्थापित की गई है? चिली के अटाकामा रेगिस्तान में। कहाँ यह स्थापित की गई है? चिली का अटाकामा रेगिस्तान में। अब इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म क्या है? Atacama, Atacama large millimetre, millimetre और सब मिलीमीटर।
सब मिलीमीटर एरे, ठीक है। अटाकामा लार्ज मिलीमीटर और सब मिलीमीटर एरे, ठीक है। ये कहाँ पे है? तो चिली के अटाकामा रेगिस्तान में। और ये जो चिली का अटाकामा जो रेगिस्तान है ये कहाँ पर है? तो दक्षिण अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका में स्थित शुष्क पठार है, स्थित शुष्क पठार है। इसका विस्तार कहाँ पे है? तो एंडीज पर्वतमाला में, एंडीज पर्वतमाला जो कि आपकी विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। यह विश्व की सबसे विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है जो आपकी दक्षिण अमेरिका के पश्चिम तट की ओर है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सिरका अम्ल में सोडियम बाइकार्बोनेट मिलाए जाने पर निम्न में कौन सा गैस, यहाँ पे गैस कीजिए, ठीक है, गैस विमुक्त होता है। तो कौन सा गैस विमुक्त होता है? कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू, ठीक है। जब सिरका अम्ल में सोडियम बाइकार्बोनेट जब मिलाया जाता है तो वो क्या बनाता है? तो वो बनाता क्या है? सोडियम एसीटेट, सोडियम एसीटेट, ठीक है, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। आप चाहें तो इसका रिएक्शन लिख सकते हैं, C H three C O O H, इसका जो पहले लिख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आ, सोडियम बाइकार्बोनेट, जब सिरका अम्ल में क्या मिलाया जा रहा है? Sodium bicarbonate, N A H C O three जब मिलाया जा रहा है तो ये क्या बनती है? C H three C O N A plus यानी कि sodium acetate plus H two O और सी ओ टू, ठीक है। यह जो आपको सी एच थ्री नज़र आ रही है यही सिरका है और इसी का रासायनिक नाम होता है क्या? एसिटिक अम्ल। इसका रासायनिक नाम क्या होता है? एसिटिक अम्ल, ठीक है। N A H C O three जो है आपकी ये क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। ये क्या बनाई? तो सोडियम एसीटेट बनाती है। जब ये दोनों मिल जाती है तो सोडियम एसीटेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड बनाती है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। क्या क्या बनाया? सोडियम एसीटेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड। जीन्स का नीला रंग किस डाई के कारण होता है? तो इसका नीला रंग जो है वो इंडिगो के कारण होता है। किसके कारण होता है? इंडिगो के कारण। एक उत्प्रेरक प्रक्रिया की दर से किस प्रकार वृद्धि करता है? एक उत्प्रेरक प्रतिक्रिया की दर से किस प्रकार वृद्धि करता है? तो यह कैसे वृद्धि करता है?
तो संक्रियन ऊर्जा अवरोध को कम करके। कैसे वृद्धि करता है? संक्रियन ऊर्जा अवरोध को कम करके, ठीक है। अगला है उपकर्ण ग्रंथि का कार्य का क्या कार्य है? तो इसका कार्य क्या है? ये सलाइवा स्रावित करती है। <clears throat> ये क्या करती है? तो सलाइवा स्रावित करती है, ठीक है। यह जो उपकर्ण ग्रंथि है इसे ही कहा जाता है parotid gland, parotid gland. Sorry, ये जो उपकर्ण ग्रंथि जो है इसे ही कहा जाता है पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है। जो यह दोनों कानों के नीचे की निचले छोर की ओर होती है, ठीक है। दोनों कानों के नीचे की ओर एक एक की संख्या में होती है, एक संख्या में होती है, एक एक संख्या में होती है, ठीक है। और ये सलाइवा स्रावित करती है। जैसे कि कभी आप कुछ ऐसा चीज़ देख लें जिसे इस वाले पार्ट्स पे जो है यहाँ से आपको अजीब मतलब फील होने लगेगा थोड़ा सा, जिसमें आपकी लार बनने लगती है, कुछ कुछ चीज़ें, कुछ जो चीज़ को देख के कैसा मतलब खाने को इच्छा करता है ना, तो उस समय यहाँ से जो है इस क्षेत्र से यहाँ से और वो आपकी क्या होती है तो सलाइवा क्या होती है तो वहाँ से रिलीज होती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Tata iron and steel company के संस्थापक कौन है? तो Tata iron and steel company के संस्थापक कौन है? जमशेद जी टाटा, जमशेद जी टाटा। लेकिन 1907 में 1907 में Tata iron and steel company के की स्थापना किसने की थी? तो दोराब जी टाटा ने की थी, दोराब जी टाटा ने की थी, ठीक है। <clears throat> किसने की थी? दोराब जी टाटा ने। कहाँ किया था? तो साक्षी में। ये इसका पुराना नाम है साक्षी, आप ब्रैकेट में लिख सकते हैं जमशेदपुर, जमशेदपुर, ठीक है। लेकिन इसकी जो विचार है, यानी कि इसे सोचा किसने था सबसे पहले, प्रारंभिक विचार किनका था? जमशेद जी टाटा का, जमशेद जी टाटा का यह विचार था, इसीलिए इन्हें Tata iron and steel company का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, वास्तविक संस्थापक माना जाता है, ठीक है। तो एक मिनट देखिए, वास्तविक संस्थापक माना जाता है। यह जो Tata iron and steel company है, यह भारत का पहला, भारत का पहला तथा सबसे बड़ा, यह भारत का पहला तथा सबसे बड़ा लौह इस्पात संयंत्र है, लौह इस्पात संयंत्र है, ठीक है। यह कहाँ पे स्थित है? तो यह पूर्वी सिंहभूम जिले के, पूर्वी सिंहभूम जिले के स्वर्ण रेखा स्वर्ण रेखा तथा खरकई नदी के संगम पर है। खरकई खरकई नदी के संगम पर है। खरकई नदी के संगम पर है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बिरसा मुंडा के संबंध में गलत है? तो पहले पढ़ते हैं। बिरसा मुंडा ने सोनट संथाल समाज की स्थापना की। उन्होंने वन और भूमि पर आदिवासी प्राकृतिक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ी, ठीक है। वे ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा पकड़े गए और जेल में उनकी मृत्यु हो गई। वे ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा पकड़े गए और जेल में उनकी मृत्यु हो गई। उन्होंने जमींदारी और साहूकारों द्वारा मूल निवासियों के शोषण के खिलाफ प्रारंभिक बगावत में से सबसे महत्वपूर्ण बगावत का नेतृत्व किया। तो ये तीनों जो है, ये तीनों क्या है, ये तीनों सही है, लेकिन एक जो है वो गलत है। क्या? सोनट संथाल समाज की स्थापना, ये गलत है क्योंकि सोनट संथाल समाज की स्थापना 1970 में शिबू सोरेन के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? शिबू सोरेन के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा स्थापना किया गया था? शिबू सोरेन के द्वारा। चलिए आगे चलते हैं। हमारी धरोहर योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका, इस योजना का उद्देश्य क्या है कि भारतीय संस्कृति की समग्र अवधारणा के तहत भारत के अल्पसंख्यक समुदाय की समृद्ध विरासत को संरक्षित रखना, ठीक है। अगला क्या है? निम्नलिखित में से किस जिले में तांबा अयस्क का समृद्ध भंडार है? तो तांबा अयस्क का समृद्ध भंडार कहाँ पे है? पूर्वी सिंहभूम में। कहाँ पर है? पूर्वी सिंहभूम में। यह पूर्वी सिंहभूम के मोसाबनी, धोबनी और घाटशिला में जो है वो तांबा की प्रमुख खाने जो है वो मौजूद है, ठीक है। पूर्वी सिंहभूम के मोसाबनी, धोबनी और घाटशिला, ठीक है। यह जो तांबा अयस्क है वो कौन सी चट्टानों में पाया जाता है? तो यह कुड़प्पा क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। कुड़प्पा क्रम की चट्टानों में पाया जाता है, ठीक है। <clears throat> कहाँ पाया जाता है? कुड़प्पा क्रम की चट्टानों में। अगला क्या है? फूल डूंगरी निम्नलिखित में से किस शहर में इसके निकट स्थित है? तो यह घाटशिला के समीप है, ठीक है। मयूराक्षी नदी का उद्भव क्या क्या यहाँ उद्भव उद्भव यहाँ पे मयूराक्षी नदी का उद्भव स्थल कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ से निकलती है ये? त्रिकुट पहाड़ी से। कहाँ से निकलती है ये? त्रिकुट पहाड़ी, जो कि आपकी देवघर में है। कहाँ पर है? देवघर में, ठीक है। इसका मुहाना कहाँ है या मिलती कहाँ है? तो यह मिलती है हुगली नदी में। कहाँ मिलती है? हुगली नदी में, जो कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल। इसकी कुल लंबाई कितनी है?
कुल लंबाई कितनी है? तो 250 किलोमीटर। इसकी कुल लंबाई कितनी है? 250 किलोमीटर। मयूराक्षी नदी का उपनाम क्या है? तो मोर नदी या मोतीहारी नदी, मोर या मोतीहारी। यह झारखंड की एकमात्र नौकागम्य नदी है। कैसी नदी है? तो झारखंड की एकमात्र, झारखंड की एकमात्र नौका गम्य नदी, झारखंड की एकमात्र नौका गम्य नदी, जहाँ पे जो एकमात्र जो है वो नौका का गमन हो सकता है, ठीक है। श्री सामेद शिखर जी, यहाँ पे सम्मेद लिख लीजिए, समेद शिखर को और कौन से रूप में भी जाना जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? पारसनाथ पहाड़ी। इसका आंसर क्या होगा? पारसनाथ पहाड़ी, जो कि आपकी गिरिडीह में स्थित है। कहाँ पे ये? गिरिडीह जिले में है, ठीक है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई जो है वो तेरह सौ पैंसठ मीटर है। अगर फीट में बात करें तो चार हज़ार चार सौ अठहत्तर फीट, चार हज़ार चार सौ अठहत्तर फीट। यह झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है, झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है, झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है। और इसे जैन धर्म का मक्का भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसे जैन धर्म का मक्का कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? जैन धर्म का मक्का। वसंत पंचमी का त्यौहार किस मौसम के आगमन का अग्रदूत है? तो इसका आंसर क्या होगा? वसंत ऋतु का, ठीक है। जादूगोड़ा यूरेनियम खदान निम्न में से झारखंड के निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो जादूगोड़ा की खदान, जादूगोड़ा जो यूरेनियम खदान है वो कहाँ पे है? पूर्वी सिंहभूम में, ठीक है। जादूगोड़ा तो ठीक है कि यहाँ पे आपकी जो है तांबे की, सॉरी यूरेनियम की जो खदान है, ठीक है। तो इसी के पश्चिम में, जादूगोड़ा के पश्चिम में ही एक आपकी तुरामडीह जो है, तुरामडीह, यहाँ पे भी क्या है तो आपकी यूरेनियम की खदान है, यूरेनियम की खदान है जिसे यूरेनियम क्या किया जाता है तो खनन किया जाता है। और यूरेनियम के उत्पादन में झारखंड जो है वो प्रमुख है, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको पढ़ाया है पहले भी, झारखंड के खनिजों में आपको ये चीज़ मैंने बताया है, ठीक है, कि यूरेनियम का जो सर्वाधिक उत्पादन है वो कहाँ किया जाता है तो झारखंड राज्य में किया जाता है, ठीक है। झारखंड की प्रसिद्ध छठ पूजा किस देवता की आराधना के लिए किया जाता है? तो यह सूर्य देवता के लिए किया जाता है। झारखंड की पहली राजभाषा कौन सी है? तो पहली राजभाषा है हिंदी। और अगर दूसरी राजकीय भाषाओं की बात करें, दूसरी राजकीय भाषाएं तो कौन कौन सी है? उर्दू, संथाली, उर्दू, संथाली, बांग्ला, उड़िया, उर्दू, संथाली, बांग्ला, उड़िया, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुख, खड़िया, कुड़ुख, कुरमाली, खोरठा, पंचपरगनिया, पंचपरगनिया, नागपुरी, मगही, नागपुरी, मगही, भोजपुरी, मैथिली और अंगिका, मैथिली और अंगिका। ठीक है, <clears throat> ये सब दूसरी राजकीय भाषाएं हैं। निम्न में से कौन सा एक धनुर्धर जो है वह झारखंड से नहीं है? तो झारखंड से नहीं है कौन? तो सीमा वर्मा। कौन झारखंड से नहीं है? सीमा वर्मा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। मुंडारी लोक कथाएं पुस्तक किसने लिखी है? तो जगदीश त्रिगुनायत ने लिखी है। किसने लिखी है? जगदीश त्रिगुनायत ने। बिरसा मुंडा और किस नाम से जाने जाते हैं? तो इन्हें भूपिता यानी कि धरती आबा के नाम से भी जाना जाता है। इनके बचपन का नाम क्या था? दाऊद मुंडा। बचपन का नाम क्या था इनका? दाऊद मुंडा। इनके एक क्वेश्चन भी पूछता है कि धार्मिक बिरसा मुंडा के धार्मिक गुरु कौन थे? तो आनंद पांडे। इनके धार्मिक गुरु कौन थे? आनंद पांडे। ठीक है, जबकि इनके प्रारंभिक शिक्षक कौन हुआ करते थे? प्रारंभिक शिक्षक जयपाल नाग। जयपाल नाग। प्रारंभिक शिक्षक कौन हुआ करते थे? जयपाल नाग। इन्होंने क्या किया था बिरसा मुंडा ने? बिरसा मुंडा ने क्या किया? तो इन्होंने बिरसाइत पंथ की स्थापना की थी। बिरसाइत बिरसाइत पंथ की शुरुआत। इसमें क्या होता था कि अलग अलग देवी देवताओं की पूजा के स्थान पर केवल एक देवता कौन? सिंगबोंगा। एक देवता सिंगबोंगा की आराधना की जाए। ठीक है, आगे है बिरसा के नेतृत्व में शुरू उलगुलान का क्या मतलब है? तो उलगुलान का मतलब है विद्रोह। उलगुलान का मतलब क्या है? विद्रोह या महान हलचल। विद्रोह या महान हलचल।
विद्रोह या महान हलचल। यह अठारह सौ पंचानवे में, अठारह सौ पंचानवे में बिरसा मुंडा के नेतृत्व में जो है वो बिरसा आंदोलन किया गया था। बिरसा मुंडा के नेतृत्व में, बिरसा मुंडा के नेतृत्व में बिरसा आंदोलन किया गया था, जिसमें एक गीत भी प्रचलित हुई थी, क्या? कटोंग बाबा कटोंग, कटोंग बाबा कटोंग। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। झारखंड में Indian school of mine, Indian school of mine कहाँ स्थित है? धनबाद में। जबकि सिंदरी में जो है आपकी भारत की प्रथम उर्वरक कारखाना, भारत की प्रथम उर्वरक कारखाना खोला गया था। भारत की प्रथम उर्वरक कारखाना की स्थापना की गई थी कब? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। ठीक है, अगला क्या है? कौन सा शहर भारत के माइका राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो अभ्रक राजधानी के रूप में किसे जाना जाता है? कोडरमा को। ये चीज़ मैंने आपको जब मैंने आपको बताया था झारखंड के खनिज जब मैंने पढ़ाया था उस समय मैंने ये चीज़ आपको बताई है। ठीक है, इसके अलावा वहाँ पे बहुत सी जो खनिजें हैं उसके बारे में वहाँ पे आपको बताया गया है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा एक तिलका मांझी के संदर्भ में गलत है? तो पहले हमें स्टेटमेंट पढ़ना पड़ेगा। तो पहला क्या है? तिलका मांझी ने सत्रह सौ अस्सी पचासी में आदिवासी विद्रोह का नेतृत्व किया और ब्रिटिश सेना प्रमुख को घायल करने में कामयाब हुए। दूसरा क्या है कि तिलका मांझी को भागलपुर में मृत्यु के लिए फांसी पर लटका दिया गया था। तीसरा है, तिलका मांझी ने रामगढ़ की पहाड़ियों में गुरिल्ला युद्ध का नेतृत्व किया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में भागलपुर विश्वविद्यालय को तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के रूप में पुनः नामकरण किया गया था। तो ये जो चारों स्टेटमेंट जो दिए गए हैं, इन चारों में जो है वो गलत कौन सा है? तो गलत है ये, गलत कौन सा है? सी नंबर वाला। तो ये जो गुरिल्ला युद्ध शुरू तो किया गया था लेकिन रामगढ़ की पहाड़ियों में नहीं। गुरिल्ला युद्ध जिसे हम क्या कहते हैं? छापामार युद्ध भी कहते हैं। गुरिल्ला युद्ध को क्या कहते हैं? छापामार युद्ध भी कहते हैं। और यह कौन सी पहाड़ियों पर इसकी शुरुआत की गई थी? तो सुल्तानगंज की पहाड़ियों में, सुल्तानगंज की पहाड़ियों में, सुल्तानगंज की पहाड़ियों से क्या की गई थी? तो इसकी शुरुआत की गई थी। ठीक है, चलिए, भारत में राज्यों के गठन के संबंध में झारखंड का स्थान क्या है? तो इसका स्थान क्या है? अट्ठाईसवां। इसका स्थान क्या है? अट्ठाईसवां। ये चीज़ मैंने आपको बताया है ना। संगीत के इन प्रकार में से कौन सा फागुन के महीने में गाया जाता है? तो फागुन के महीने में फगुआ गाया जाता है। अब ये रही प्रातकली, तो प्रातकली को प्रातःकाल में गाया जाता है। अधरतिया को आधे जो मध्य रात्रि जो होती है तब गाया जाता है। ये झूमर जो है, ये झूमर कब गाया जाता है? तो ये जीतिया, सोहराय और कर्मा में।
जितिया, सोहराय और कर्मा में जो है वो झूमर गीत गाया जाता है, जबकि प्रातःकली जो है ये आपके प्रातः काल में गाया जाता है। अधरतिया मध्य रात्रि में, झुआ फगुआ जो है वो फागुन में यानी कि होली के टाइम इसे गाया जाता है, ठीक है। निम्न में से कौन खरवार विद्रोह के नेताओं में से एक है? तो कौन है? भागीरथ मांझी। यहाँ थो कर लीजिए, भागीरथ मांझी, ठीक है, भागीरथ मांझी। इन्हें जो है इनके बाबा के नाम से भी जाना जाता है। किन्हें कौन से नाम से जानते हैं इन्हें? बाबा के नाम से। और इनके द्वारा विद्रोह जो है वो 1874 में शुरू किया गया था। कौन से क्षेत्र में? तो संथाल परगना क्षेत्र में, संथाल परगना क्षेत्र में। कहाँ पे शुरू किया गया था? संथाल परगना क्षेत्र में। इस आंदोलन को जो है वो भागीरथ मांझी आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। खरवार आंदोलन को भागीरथ मांझी का आंदोलन भी कहा जाता है, ठीक है, इतना चीज़ आप याद रखिएगा। अगला क्या है कि पुस्तक मरंग घोड़ा नीलकंठ हुआ के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है महुआ मांझी। इसके लेखक कौन है? महुआ मांझी। एक फरवरी 2016 की स्थिति के अनुसार झारखंड के खेल एवं युवा मामले के मंत्री कौन है? तो उस समय कौन थे? श्री अमर कुमार बावरी। यहाँ पे बौरी लिख दिया है, अमर कुमार बावरी, ठीक है। लेकिन अगर वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में अभी झारखंड के खेल एवं युवा मामले के मंत्री कौन है? तो हाफिजुल हसन। कौन है? हाफिजुल हसन। कौन है? हाफिजुल हसन, ठीक है। अगला और अंतिम कौन सा है कि निम्न में से कौन सा झारखंड के पहले गैर आदिवासी मुख्यमंत्री के संदर्भ में गलत है? तो गलत कौन सा है? उन्हें बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व वाली राज्य सरकार में पहली बार एक कैबिनेट मंत्री पद पोर्टफोलिया पोर्टफोलिया मिला था। उन्हें 1975 के आपातकाल के दौरान गिरफ्तार किया गया था। वे झारखंड के दसवें मुख्यमंत्री हैं। वे सिर्फ तीन बार विधानसभा के सदस्य रह चुके हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर डी होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है ये लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको जो है ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है। और अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिए ताकि ये वीडियोस जो हैं अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचे, ताकि उनको भी क्या हो, इस चैनल का क्या हो, उन्हें बेनिफिट मिले, ठीक है। चलिए फिर अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.